प्रेरणा, आज का ये मास्क इस्तेमाल करके क्या मेरे बाल लंबे होंगे? जी बिल्कुल होंगे। क्या मेरे बाल जो झड़ गए हैं वो दोबारा से रीग्रो होंगे? जी बिल्कुल होंगे। मेरे बालों में जो डैंड्रफ है क्या वो एड्रेस होगा? बिल्कुल एड्रेस होगा। आपका शरीर ठंडा रहेगा, आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। क्या मेरे स्कैल्प में जो इचिनेस रहती है वो ठीक हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। मेरे बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा रहता है, रनिंग करके, एक्सरसाइज करके पसीना आता है, क्या उसकी वजह से जो परेशानियां हैं वो एड्रेस होंगी? जी बिल्कुल होंगी। क्या कोई साइड इफ़ेक्ट्स हैं? जी बिल्कुल भी नहीं, कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। इंग्रेडिएंट्स जान के आप खुद ही समझ जाएंगे कि क्या कहना चाहती हूँ। और कुछ नहीं ना? तो आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत है मेरे पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा हिस्सा अवश्य बनिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और टाइमली यहाँ पर आइएगा जैसा कि मेरा पूरा परिवार आता है। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक हेयर मास्क शेयर कर रही हूँ जिसको लगाना बहुत आसान है, बनाना उससे भी ज़्यादा आसान है और रिजल्ट्स पा जाएंगे तो वापस आके हमारे साथ अवश्य शेयर कीजिएगा कि क्या मैजिक इसने आपके लिए किया है। ये मास्क स्पेशली गर्मियों के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सकता है और आपके शरीर को भी तरावट देता है, आपके सर को एक अच्छी सी ठंडक देता है और आपके स्कैल्प पर जो भी घमौरियाँ हो रही हैं, जो भी इचनेस है, बहुत ज़्यादा ऑयल आता है, पसीना आता है, किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है उसको ये एड्रेस कर सकता है। कंडीशनिंग के मामले में तो ये सभी कंडीशनर्स से सुप्रीम हो सकता है क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट्स इतने कमाल के हैं कि आपकी स्कैल्प की हेल्थ के लिए बहुत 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 सारे बेनिफिट्स रखते हैं। अगर स्कैल्प हेल्दी रहेगा तो ग्रोथ, हेयर रीग्रोथ और बालों की लेंथ, हर चीज़ में आपको बेनिफिट होने वाला है। इसलिए प्लीज़ ध्यान से समझिएगा और अपने लिए फॉलो कीजिएगा। सबसे पहली चीज़ जो इसको बनाने के लिए आपको चाहिए वो है एक बोल में एक कप दही। अगर आपके पास योगर्ट है जो कि दही में से पानी अच्छी तरह से छान लिया जाए तब बचता है, उसको योगर्ट कहते हैं। अगर वो है तो बहुत ही बढ़िया, कोई टपका टपकी आपके मास्क में नहीं होगी। लेकिन अगर नहीं है तो आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। And I am very comfortable क्योंकि दही में थोड़ा सा यू नो वर्केबल हो जाता है। योगर्ट में बहुत थिकनेस होता है, बहुत सॉफ्ट होता है अनडाउटेडली, लेकिन बहुत थिक हो जाता है, तो एप्लीकेशन के लिए ज़्यादा क्वांटिटी लगती है। दही में ये थोड़ा सा यू नो मैनेज हो जाता है। सो टेक योर कॉल, अगर आप योगर्ट के लिए कंफर्टेबल हैं तो योगर्ट लीजिए, अदरवाइज दही का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने जो यहाँ दही ली है ये होममेड दही है, बहुत ही प्यारी मक्खन वाली दही है, बहुत ही खूबसूरत से इसके रिजल्ट्स आए हैं। इसीलिए अगर आप मार्केट बेस ले रहे हैं मार्केट बेस लीजिए, घर पर बनाई हुई है तो बहुत ही बढ़िया। इसमें आपको लेना है आपका दूसरा ingredient and that is one tablespoon of कड़वा तेल यानी कि सरसों का तेल। Do I need to tell you anything about दही? सबसे बड़ा कंडीशनर है आपके बालों के लिए, स्पेशली गर्मियों के मौसम में। दूसरा कड़वा तेल। कड़वा तेल वैसे हम नॉर्मली नहीं लगा पाते हैं गर्मियों में क्योंकि बहुत हैवी होता है और बालों के लिए तो बहुत ही कमाल का है, लेकिन गर्मियों में थोड़ा सा हम परहेज करते हैं, इसीलिए इस मास्क में हम इसको इन्फ्यूज़ कर रहे हैं।
और जब आप सरसों के तेल के बारे में स्पेशली पढ़ेंगे कि आपके स्कैल्प और लेंथ के लिए क्या मैजिक कर सकता है, मुझे आपको या किसी को भी आपको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप समझ जाएंगे कि ये क्या मैजिक कर रहा है। तीसरा इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको लेना है half tablespoon of lemon juice, यानी कि नींबू का रस। अब देखिए आधे नींबू से आधा चम्मच हो गया था, आप चाहें तो एक पूरा नींबू भी ले सकते हैं। वो सभी लोग जो डरते हैं कि नींबू तो बालों को सफ़ेद कर देता है या स्कैल्प को you know परेशान कर देता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। स्ट्रॉन्गेस्ट से स्ट्रॉन्गेस्ट सीरम भी वन रेशो टेन में यूज़ करने के लिए कहते हैं, तो ये तो बहुत ज़्यादा रेशो है, मतलब कि एक बूंद एसिड का दस चीज़ में, मतलब दस बूंदों में सॉल्वेंट में आना चाहिए, तो यहाँ तो काफ़ी ज़्यादा कम रेशो है। अगर आप कोई ऐसे जने हैं जो बिल्कुल भी स्केप्टिकल है, नहीं हम कर सकते हैं, तो आप इस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। But believe me, lemon juice आपके बालों में बिल्डअप हो रहे किसी भी चीज़ को कम्प्लीटली हटा सकते हैं, मेड बी प्रोडक्ट बिल्डअप हो या फिर बैक्टीरिया या कोई माइक्रोबियल बिल्डअप हो। तो तीनों ही चीज़ों को अब बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है एंड दैट इज़ विस्क करना है, एक सार करना है, अच्छे से मथना है। मैं यहाँ पर एक ऑटोमेटिक विस्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ और मैंने बहुत अच्छे से समय लेकर पूरा का पूरा ये जो मिक्सचर है इसको ब्लेंड किया है, एक सार किया है। ऑब्वियस सी बात है कि जो सरसों का तेल है वो इमिसिबल है, वो मिलेगा नहीं यहाँ पर, लेकिन आप फिर भी इसको अच्छे से मिला लीजिए ताकि एक सार सा ये क्वांटिटी बन जाए। जब आप इसको अच्छे से, जब आप देखें कि पूरा का पूरा एक सार हो गया है, दही या, या कोई भी इंग्रेडिएंट अलग-अलग नहीं दिख रहा है, अच्छे से एक जैसा हो गया है, क्रीम बन गई है सुंदर सी, आपका मास्क बनकर रेडी हो गया है। अब इसके एप्लीकेशन की बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो मैं हमेशा कहती हूँ वो है अपने बालों को सुलझा कर रखिए। देखिए ये जो एप्लीकेशंस होते हैं ये आगे चलकर थोड़े से मेसी हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि बालों को हम और ज़्यादा you know उलझा देंगे, इसीलिए सबसे अच्छा और सबसे सही तरीका है कि बालों को पहले सुलझा लिया जाए। यहाँ पर मैंने ओवरनाइट ऑयलिंग कर रखी है, यानी कि अगर आपने, आपके बालों में ऑलरेडी ऑयल है तो भी आप इसका एप्लीकेशन कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। अगर आपके बालों में बिल्कुल ऑयल नहीं है तब भी आप इसको कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें सरसों का तेल है जो नॉर्मली हम नहीं लगा पाते हैं, लेकिन इस मास्क के माध्यम से हम वो कंडीशनिंग आपके बालों को देने वाले हैं कि आप भूल जाएंगे कि भाई वाह, सरसों का तेल गर्मियों में इतने ठंडक के साथ लगाया जा सकता है। अच्छे से अपने बालों को सुलझा लीजिए एंड इसके बाद अब आप ब्रश की मदद से, ताकि एक एक स्ट्रैंड को, पूरे के पूरे स्कैल्प को, हर एक लेंथ को आप अच्छे से डिपॉजिट कर पाएँ। मैंने अपनी एप्लीकेशन पार्टीशन करके पूरी पहले स्कैल्प को कवर किया और धीरे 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 मैं सेक्शंस लेती गई और मैंने पूरे बालों में अच्छे से इस मास्क का एप्लीकेशन किया है। पहले एक साइड, देन अनदर साइड, और उसके बाद मैंने लेंथ को कवर किया है। मेरे बाल अभी भी गीले हैं, लेकिन मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि क्या कमाल का लाइटनेस मुझे अपने बालों में महसूस हो रही है।
अगर आपके बालों में डैंड्रफ है, अगर आपके बालों में स्कैल्प में कोई इशू है, घमौरियाँ आपके बालों में हो रखी हैं, इसके एक एप्लीकेशन से, और कोई आपको मसाज नहीं करनी, कुछ नहीं, सिर्फ डिपॉजिट, इंग्रेडिएंट्स इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि वो खुद ही काम कर लेते हैं। और अच्छे से पूरे के पूरे स्कैल्प पे लगा लेने के बाद अब आपको पूरी लेंथ पर कवर करना है। देखिए यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं हुआ है, आपके बाल अभी भी सूखे हैं, इसीलिए प्लीज़ मेक श्योर कि आप you know बालों को खोल खोल कर, फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपने बालों में, वैसे मैं आपको दिखा रही हूँ साइड में, ऐसे आप एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आप इसको बीच से यूं खोलेंगे और फिर बीच में भी एप्लीकेशन करेंगे। इस तरीके से अगर आप प्रॉपर एप्लीकेशन करते हैं तब आप देखेंगे कि आपका एक एक स्ट्रैंड जो है वो एक्सरसाइज हो रहा है और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने निश्चित हो जाएंगे। तो जैसे ही आप अपने पूरे स्कैल्प और पूरी लेंथ पर अच्छे से एप्लीकेशन कर लें, यू आर कॉन्फिडेंट कि भाई हाँ हमने हर एक स्ट्रैंड को कवर कर लिया है। इसके बाद आप एक बन बनाएंगे, एक टॉप बन बना लीजिए अच्छे से, और उसके बाद भी ये जितना भी बचा हुआ है मास्क, बचाना तो है नहीं, अच्छे से पूरे पूरे बालों को अच्छे से कवर कर लीजिए, पूरे बन को कवर कर लीजिए। एंड इसके बाद एक रबर बैंड से आप इसको सिक्योर कर लीजिए ताकि वो हिले डुले नहीं, और क्योंकि अगर हमने दही का इस्तेमाल किया है तो टपका टपकी थोड़ी बहुत डेफिनेटली होगी। टाल लगा लीजिए, डोंट वरी, ऐसा कुछ ज़्यादा मेसी काम नहीं होगा, बट हाँ थोड़ा सा टपक सकता है, तो उसके लिए आप मेंटली प्रिपेयर्ड रहिए। इसके बाद आपको एक शावर कैप लेना है और शावर कैप को आप इसके ऊपर लगा लेंगे ताकि जो कंडीशनिंग है ये बहुत अच्छे से आपकी स्कैल्प को, आपके बालों को, आपके स्ट्रैंड्स में जो डिपोजिशन हो रखा है उसको एड्रेस कर सके और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सके। अच्छे से इसको अपने बालों में लगा रहने दीजिए 25 से 30 मिनट, जितना भी टाइम आपके पास है। और इसके बाद आप इसको अपने नॉर्मल शैम्पू से वॉश करेंगे। वॉश करने के लिए आप सबसे पहले तो ऑब्वियसली ये शावर कैप हटाएंगे और रबर बैंड्स हटाएंगे और उसके बाद आप पानी से अच्छे से पहले सारा का सारा जो हमने डिपॉजिट किया है उसको बहा देंगे, बहुत आसानी से निकल जाएगा। और सरसों का तेल हमने पूरे स्ट्रैंड्स पर लगाया है, धोते हुए आपको पता चल जाएगा कि आपका एक एक स्ट्रैंड इतना मॉइस्चराइज्ड हो रखा है कि आप बोलेंगे कि बस कर दिया काम इस मास्क ने अपना। इसके बाद आप एक मग में पानी लेंगे, शैम्पू लेंगे, इसको अच्छे से डाइल्यूट करेंगे और उसके बाद पूरे आपके स्कैल्प पर लगाते हुए नीचे के बालों को वॉश करेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो दो बार वॉश कीजिए, क्योंकि ये सरसों का तेल है, कुछ लोगों के लिए बहुत आसानी से नहीं निकलता है, तो दो बार वॉश कीजिए, कोई परेशानी नहीं है। मार्केट बेस्ड कंडीशनर की आपको आवश्यकता बिल्कुल नहीं पड़ेगी, ये बहुत स्ट्रॉन्ग कंडीशनर है। सरसों के तेल को ऐसे ही स्ट्रॉन्ग नहीं कहा जाता, इसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल भी होती है। अगर आपके बालों में स्मेल अटक जाती है तो सबसे अच्छा तरीका है कि बालों को खुला रहने दें जब तक कि वो कम्प्लीटली नहीं सूख जाते, आधे से ज़्यादा स्मेल वैसे ही चली जाती है। लेकिन बहुत सारे लोग लिखते हैं कि भाई हमारे बालों में तो स्मेल नहीं गई, हम इसको दोबारा ट्राई नहीं करने वाले हैं। तो उन लोगों के लिए मैं एक बहुत ही छोटा सा हैक आपको बता देती हूँ। आपको लेना है गुलाब जल। जब आपके बाल सेमी ड्राई हैं, मतलब कि बिल्कुल गीले नहीं, बिल्कुल सूखे नहीं, बस सेमी ड्राई से आपके बाल हैं। आपको लेना है गुलाब जल और अच्छे से अपने पूरे स्कैल्प पर और अपनी पूरी लेंथ पर लगा लेना है। और इसके बाद जैसे नेचुरली आपके बाल सूख रहे हैं वैसे ही सूखने देना है, ना पंखे के नीचे ना कहीं और, कोई आर्टिफिशियल वे अडॉप्ट नहीं करना है। नेचुरली अपने बालों को सूखने दीजिए, do your day to day work, और उसके बाद आप देखेंगे कि आपके बाल इतने हल्के महसूस हो रहे हैं। कोई भी डिपॉजिशन, किसी भी तरह की परेशानी, आपके स्कैल्प पर जो घमौरियाँ थी सब एड्रेस हो रही हैं। और आपके बालों में वो जो आपको हर तीसरे दिन बाल धोने पड़ते हैं ऑयलीनेस की वजह से, शायद वो 4 से 5 दिन के बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी। प्लीज़ अपने बालों को बांध कर रखिए, ज़्यादा एक्सपोज ऑफ मत कीजिए। एंड आप देखेंगे कि शायद हफ्ता भर भी आप निकाल सकते हैं, क्योंकि इतने स्ट्रॉन्ग कंडीशनर्स हमने आपके बालों के लिए इस्तेमाल किए हैं। Now answering few questions around the remedy. क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, और जबरन कराइए, मैं तो कह रही हूँ, क्योंकि शुरू से ही अगर ऐसी कंडीशनिंग उनके बालों में रहेगी तो बड़े से बड़ा स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग केमिकल वो अपने बालों में लगा ले, उनके बालों में वो ताकत, वो जोश, वो, वो स्ट्रेंथ रहेगी कि वो ये सारे एक्सपेरिमेंटेशन अपने ऊपर कर सके। क्या इसको हम डेली इस्तेमाल करें? डेली कुछ नहीं करना है। हफ्ते में अगर आप एक बार भी इसको कर लें तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेमेडी है, बल्कि 2 हफ्ते में एक बार कीजिए, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स हैं? एक भी साइड इफेक्ट नहीं है। हाँ, अगर आप किसी स्पेसिफिक चीज़ से परेशान हैं या एलर्जिक हैं, then I can not comment on that, आपको देखना पड़ेगा और उसके बाद इसको अपने लिए ट्राई कीजिए। अगर ये आपको सूट कर गया तो कोई भी केराटिन क्रीम, कोई भी प्रोटीन मास्क इसके आगे फेल है। ये एक बहुत ही जेंटल मास्क है आपके बालों के लिए, लेकिन बहुत पावरफुल है और बहुत सारे बेनिफिट्स रखता है। सो माय वंडरफुल पीपल, कैसा लगा आप सभी को हमारा सरसों के तेल का रायता? मज़ा आया? अगर मज़ा आया तो लाइक करना मत भूलिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं आप सभी के साथ बहुत सारी नई नई चीज़ें शेयर करने के लिए लाने वाली हूँ। हम बहुत सारा फन करने वाले हैं, तो स्टे ट्यून्ड और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all. Take really good care of yourself. Take care. सरसों के तेल का रायता, लिटरली, हाँ, खा मत लेना, ओके? रायता बोला तो खा लिया कहीं।